बिसमिल्य रखमान उरहीम दोस्तों आज हम MicroTik routerboard 750 के अंदर hotspot की configuration करेंगे जो routerboard जितने भी है तकरीबन सब की एक ही setting होती है और एक ही तरह की software होता है अंदर 750 के अंदर 5 ports होती है जैसा के आप देख रहे है Ethernet की इन मेंसे आप कोई भी van बना सकते हैं कोई भी land बना सकते हैं इसकी सबसे बड़ी खासित होती है routerboard की अब जो मेरे पास setting है वो मेरे settings पर display करवाई है जैसे मेरे पास modem है वो मेरे पास उसकी IP है 192.168.1.1 और मैं उसको micro tick board के अंदर 1 में port 1 में मैं उसको assign करूंगा उसकी IP 192.168.1.6 slash 24 और उसकी 2 नमबर जो है वो मैं बनाऊंगा LAN यह बनेगी 1 नमबर और 2 नमबर बनेगी LAN LAN की जो मैं IP रखूंगा हो रखूंगा में 192.168.2.1 slash 24 यह चले start करते हैं यह यह विन बॉक्स विन बॉक्स आप micro tick की setting इसके जरिया open करते हैं आप console open करते हैं micro tick का यह आपको कहीं से भी किसी भी site से मतलब यानि के Google में आप लिखेंगे win box free download तो आप वहां से भी इसको download कर सकते हैं यह easily मिल जाता है मैं अब micro board connect कर रहा हूं computer के साथ आप देख रहे हैं के मेरे computer का LAN busy हो गया जैसी board connect होगा आपको आपको ऐसे हो जाएगा ठीक है आपने क्लिक करना है और login में just admin और password छोड़ेना है आपने connect करेंगे तो आपका board आप computer में open हो जाएगा सबसे पहले interface में जाते हैं interface में आप देखेंगे आप यह setting किसी भी computer में कर सकते हैं for example आपको पास desktop desktop में आप दो land card लगाएं यानिके land card लगाने के बाद ethernet card लगाएं और आप उसमें कोई भी एक land बना सकते हैं सबसे अच्छा तर्जिका यह है के पहले एक land लगाएं जिसमें आपने जो land बनानी है आपने ताके आपको पता चले जाए land कौन सी बनाएगी जिसमें पहले एक चीज़ land लगाने से जैसे मैंने बोर्ड में एक land लगाई है एक तार लगाई है ethernet की तो इसकी ही चलने लग गई है traffic तो इसका मतलब यह है के इस board में मैंने land की तार लगाई है यहनिके एक मैंने उसके अदर ethernet की पोर्ड एक लगा दिये अटिक है कि इस की बोर्ट से यूज़ करूंगा आप इसा कोई भी नाम रख दें अपनी जुरूत की हिसाब से लैंड जैसे मैं लैंड रख रहा हूं ताके मुझे याद रहे मैं से लैंड वन गई है अब मैं इसकी थuit इधिररेट की पॉर्ट मे एक नमबर में मुडेप की लगा रहा गई है यह लगा देखें आप ने देखा के यह कुछ इनदर कर्णे elegant आ गही है अब बढूरी ट्राफिक चलना शुड़ है यस की तका यह चलना चुरू जाई है अब हमारा इंटरफेस में हमने नाम देने थे वो दे दिया हमने इसके पाथ हम जाएंगे आईपी में और अड्रेस में अड्रेस में आलाकर हमने इसके इंदे डालना होते हैं अलग अलग से आईपी अब पहले में लैंड की डाल रहा हूँ इसमें आपको दिखाया था इसमें लैंड में ऐसे डालूँगा यानिके 2.1 डालूँगा स्राइश 24 के साथ ठीक है इसको इसको जस्ट मैंने आईपी डाली है 192.168.2.1 स्राइश 24 अप्लाई ओके अब डालेंगे इसकंदर वैंड जैसे के मैं आपको दिखाया था वैंड मेरे मेरे मुपास मोडम की आईपी है यह वन डार्ट वन तो इसलिए मैं वन डार्ट शिक्स डालूँगा या आप जो भी डाल सकते हैं वन डार्ट शिक्स के आप 10 करते ह अब जस्ट हमने इसका मतलब यह है कि हमने राउटर हमने कुनेट करना है जस्ट मोडम के साथ आप कोई भी डाल सकते हैं इसकंदर मैं डाल रहा हूं इसकंदर वन नाइन टू डॉट वन सिक्स एट डॉट वन डॉट शिक्स स्लैश ट्वैंटी फॉट यह हमारे वैंड की आई पी आगई है ओके अपलाई होके अब हमारा अड्रेस के काम कंप्लेट हो गया अब हम आई पी के निदे जाएंगे डिनस डालेंगे कशे हाय में हम ने डालना होता है सबसे स अच्छा डीचे होता है वन एट-डाट-एट-डात-एट-ड्ट-एट-ड्आट-एट-डात-व ये-टड़ए स्कैंड मेंडा डालते ये जोह गयाो हमारे 1 थी एट-डॉट-डॉट-वट-वर तुक्य परदोर कि इसके बाद हम डाला करते हैं राउट्स में यह अल्रेड़ी जब आप डालेंगे अड्रेस में तो यह अल्रेड़ी बन जाएंगे फिर हमने गेटवे डालना होता है गेटवे के अंदर सबसे इंपोर्टन चीज़ है मैंने आप के लिए थोड़ा सही बनाया है अगर मोडेम की आई पी होगी 192.168.1.1 तो आप आई पी मतलब आपस में जैसे में डाला है मैंने यह चीज़ यूज़ किया यह वाली तो आप म पोड़ के अंदर आई पी में आप यह डाल देंगे और गेटवे में आप यह डालेंगे मैं यह डालूँगा ठीक है अगर आप पर 3.1 है तो आप यहां पर 3.7 कर देंगे कुछ भी कर देंगे कुछ भी कर देंगे यहां पर 7 जिखा पर ठीक है और गेटवे में आप ऐसे और आईपी एगर जीरो है इसमें मुडेम किया आईपी या टैन है जो भी है आप इस तरीके से डालेंगे तो मैं यह वाला तरीका यूज करूँगा यह वाला तरीका है ठीक है ओके हम इसमें गेटवेड़ डालते हैं 192.168.1.1 ठीक है बस आपने गेटवेड़ डाल कर ओके कर देना है यह क्या आगया और देखर रीचेपल भी आगया है ठीक है यानिके हमारा गेटवेड बिल्कु सही डाल है अब इसके बाद सब कुछ हो गया confirm यानिके addresses भी डाल लिया है और आप hotspot डालते हैं यानिके configure रिते हैं hotspot setup पे जाएंगे आप land select करेंगे next करेंगे फिर next करेंगे यह आट्मेटिकल अपने पोल बना लेगा फिर next करेंगे फिर next फिर next यह dns भी connect कर लेगा सब्सक्राइब फिर आगया dns name आपने dns name में कुछ भी डाल देने जैसे मैं डालूँगा master dot net डाल देंगे यह ख्याल करिएगा कि आप जो भी डाम डालेंगे इसमें dot loss में डाल दें ठीक है असानी से create कर लेगा next फिर पासवर आपने डालना डाल दें otherwise इसको छोड़ दें next कर देंगे इसको successful हो गया ठीक है इसके बाद आपने setting होड़ी सी होती है कि आप इसको one कर कर दें बेतर है okay और server IP में जाकर आप यहां पर इसको login में जाकर इसको cookies हटा दें अंटिक कर देंगे कर देंगे कर देंगे अब यहां पर देखें इसको सबसे बेतर है कि आप एक बार micro ticks से लेन की केबल निकाल कर दोबारा लगा दें तो बेतर है ताकि यह जो इसने IP अपनी नई बनाई है उस पर connect हो जाए जैसे मैं निकाल कर दोबारा से लगा रहा हूं इससे आपका win box बन हो जाएगा ठीक है तो win box भी दोबारा चला बेतर है मैं दोबार से connect कर रहा हूं भी लॉटर बोर्ड थोड़ा था था टाइम ले सकता है यह देखें नई IP के साथ आ गया है यानि जो हमने IP लगाए थी लेन के उसके साथ यह आ चुका है होके connect अब आपको मैं दिखाता हूं hotspot में यह नई IP के साथ आ चुका है इस वक्त यह होते हैं active यानि के वह यूजर होते हैं आपके जो इस आपके net use कर रहे होंगे active होंगे वह यूजर होते हैं ठीक है उसके बाद हम ने सब कुछ बना लिया अब आपको जरूर पढ़ती ह यूजर प्रौफाेल की यूजर प्रौफाइल आप कुछ बेगा सकते हैं यानि के यानि के लूजर हम बना रहे हैं and 1Mb में आप नाम दे देंगे हैं यहां पर यह नाम है कुछ भी देंगे नामस को 1Mb ठीक है आपके अड्रेसे पॉल वो होते हैं जो होट्सपॉट जब आपने सेटप चलाया था तो होट्सपॉट जब खुद से पॉल रेट करता है वो पॉल इसको सेट करने पड़ते हैं ठीक है आप इसको ऐसे रहने देजीगा अब इसके अंदर आपने डालना होता है रेट अर्स आर्स का मतलब है रसीविंग और टी अब अब या यानिया ट्रांस्मेट आप रसीविंग या यह जो यह यह अप्लोडिंग आपकी जो यह यूजर को प्रॉइड करते हो और कि जाती है आप कम रखेंगे इसको slash 1MB का package है तो आप इसको so kb निकले ठीक है आप यह हो गई setting इसको आप ऐसे रेने दें या इसको आप hotspot login कर दें ओके कर दें ठीक है आप user create करें user में आपने server में आपने देना होता है hotspot और इसके अंदर देना होता है अपने यू नेम में नेम आप कोई भी दे सकते हैं यह user का name होता है यानि जिसको आप user net provide कर रहें for example मेर यूजर का नाम है जिया तो मैं जिया डाल दूँगा उसके पासफ़र्ड में आप कुछ भी डाल सकते हैं 123 डाल देते हैं ठीक है अब profile आपने जो बनाए थी profile का मतलब यह है कि जो आप इसको speed assign करेंगे हम लोग इसको apply और okay कर देंगे यह देखें कि जिया का एक बन कर आ गया है यूजर अब हम इसको check कर लेंगे कि यह देखें विल्कुल अगर यह पेज आपको पस डिरेक्टली शो नहीं हो रहा है तो इसका मतलब है आपके गेटवे में या dns में कोई ना कोई प्रॉल्लम है इसकी जाए पेज यह आटमेटली नहीं आता अब हमारे पास जिया था नाम एक यूजर नेम हमने बनाया थ है उसको हम टेस्ट कर रहे है जिया और उसका पासफ़ड हमने रखा था 123 है देखें सक्सेस्फफ़ली लोगिन हो गया है और यानि कि इंटरनेट पर अक्सेस कर लिए उसने ठीक है आपको दिखायता हूं एक्टिव यूजर में एक्टिव यूजर में भी आ गया है ठीक है जला कि आरे है यह आपके हॉस्त में वह उता है जो जैनिके यूजर आपके ऑक नेटर बे सहनими करेंगे वह होस्त में याइं जो आपके यूजर क्नेक्ट कणेको जाए और नेटर यूजिए वह एक्टिव में याए त स्क現在 में फिस MORE जाए लाइक लिए और मारे वही मैं और वीडियो बना सकूँ और आपकी मदद कर सकूँ थेंक यू अलाह फेज